दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फेश्बुक एकाउंट का पास्वorn भूल जाने के बाद रिसेट कैसे करते हैं आज आप भी आप पने फेश्बुक एकाउंट का पास्वर्ड भूल चुके हैं और आप उसको रिसेट करना चाहते हैं लेकिन आपको reset करना नहीं आता है तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखिए क्योंकि आज हम आपको इस वीडियो में अपने Facebook एकाउंट का password reset करके दिखाएंगे तो दोस्तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करना, share करना और चैनल पे नहीं आए हैं तो चैनल को subscribe करना तो चलिए दोस्तो आपको वता देते हैं कैसे Facebook का password भूल जाने के बाद reset करते हैं तो दोस्तो आपको सबसे पहले अपना Facebook application open कर लेना है Facebook application open करने के बाद यहां पे आपका phone number और password मागेगा login करने के लिए तो हम यहां पे अपना password तो भूल चुके हैं तो हम यहां पे कैसे login करेंगे तो हम यहां पे कहा करना होगे, यहां देखी नीचे option है forget password आपको यहां पे forget password पर click कर देना है forget password पर click करने के बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ इस प्रकार का interface दिखाई देगा, यहाँ पे देखे लिखा हुआ है find your account उसके नीचे यहाँ पे देखे लिखा हुआ phone और email यानि कि अगर आपने अपने अपना Facebook account अपने mobile number से बनाया है, तो यहाँ पे मैं अपना mobile number डाल देता हूँ mobile number डालने के बाद आपको यहाँ पे find your account पर click कर देना है find your account पर click करने के बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ इस प्रकार का interface दिखाई देगा, यहाँ पे आपका mobile number आ जाएगा और यहाँ पे आपका Facebook account जिस नाम से होगा, यहाँ पे आपकी ID दिखाई दे जाएगी आपको यहाँ पे continue पर click कर देना है, continue पर click करने के बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ इस प्रकार के फिर से interface दिखाई देगा, यहाँ पे आपके mobile number पर एक OTP जाएगा उस OTP को यहाँ पे डाल देना है तो यहाँ पे मेरा OTP, मेरा mobile number पर आचुका है, तो मैंने आपके अपना OTP डाल दिया है, OTP डालने के बाद आपको यहाँ पे continue पर click कर देना है, continue पर click करने के बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ इस प्रकार पर click कर देना है, continue पर click करने के बाद आपके सामने यहाँ पे option आजागा, type a new password आप यहाँ पे अपना नया password बना सकते हैं, तो मैं यहाँ पे अपना नया password बना लेता हूँ, password बनाने के बाद आपको यहाँ पे continue पर click कर देना है, continue पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपके सामने थोड़ा सा लोडिंग लेगा, लोडिंग लेने के बाद आपके सामने यहां पर कुछ इस प्रकार के इंटरफेस दिखाई देगा, आपको यहां पर ओके पर क्लिक कर देना है, ओके पर क्लिक करने के बाद फिर से यहां पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा यहां पर आपके नेट पर डिफेंड करेगा इसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं मेरा पासवर्ड रिसेट हो चुका है मेरा यहां पर फेस्बुक एकाउंट लोगिन हो चुका है अब आप यहां पर देख सकते हैं मेरा फ